लॉट्सप गाइज मैं नेम इस विनुत बादु थापा एंड तुडे इंड इस वीडियो विविल सी लैंग अट्रिब्यूट इन एस्टेमल इन हिंदिश लेट्स विगिन जी आगाइज ना चाहूंगा कि आज जाम इस वीडियो में देखेंगी कि लैंग लेकिन सबसे पहले गाइज आगर अभी तक आपने मेरे चनल था अपा टेक्निकल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज इसको सब्सक्राइब कर लिजिए फॉर आल दी आसम वीडियो इस वीडियो में देखने वाले हैं यह लैंग अट्रिब्यूट क्या होता है इस्टेमल टैग में to declare the default language of the text in the page हमारा page जो हम HTML के document बना रहे है HTML कर जो हमारा page है उसका default language कौन सा है उसको declare करने के लिए हमें यह lang attribute का यूज़ करना पड़ता है ना when the page contains content in another language add a language attribute to an element surrounding that content इसका मदब यह कि सिर्फ आप lang attribute को HTML tag पर ही नहीं आप किसी भी tag पर यूज़ कर सकते हो जैसे आपने यह ने होगा यह एंप होगा तो यह जो मैंने लिख जैसे का मतलब आप browser को यह समझ जाएगा कि at least यह जो लिखा है वो इस language में लिखा है नेपाली तो उससे होगा यह कि अगर वेपेज मेरा यह लोड हो रहा है और किसी ने यह keyword लिख दिया ठीक है तो ब्रॉजर जब सर्च करेगा तो उसको मेरे वेपेज पर नेपाली keyword नेपाली words भी दिख जाएंगे तो यह हो सकता है कि नेपाल वाले में नेपाली पेज में मेरा यह search engine पर थोड़ा उपर आ जाए वहाँ पर तो समझ रहो तो यह basically बहुत important role play करता ब्रॉजर को यह समझाने में कि यह जो मैंने लिखा है वो किस language में लिखा है इसका default language क्या है क्योंकि एक बार आप html पर लिख देते हो lang activity यह तो यह by default html page के अंदर जित एक simple example दिखाता हूँ guys I think आपको समझ चुक है कि basically आपके web page का default language क्या है उसको बताने के लिए ताकि web browser को easy हो जाए समझने में कि कि किस language में लिखा गया तो html लिखना है सबसे पहले यहां पर देखिए गाइस अगर मैं देखे language लिख देता हूँ fr basically fr friends को represent करता है यहां पर h1 tag में मैं इंग्लिस लिख देता हूँ welcome to my channel अब देखे गाइस अब सोचरों कि यहार अगर मैं लिखता हूँ ना एक सब्सक्राइब पहले तो मैं यहां पर लिखता ही नहीं हूँ इसको मैं copy file पात करता हूँ ब्रावजर पर जाके इसको मैं आपको run करके दिखाता हूँ देखिए तो ठीक है वो चल रहा है ठीक है कोई प्रावलम नहीं है तो अब प्रावलम ही आएगा कि दिखिए अब अगर मैं यहां पर lang attribute लिखूंगा एन ठीक है तो भी कोई प्रावलम नहीं तब भी एकदम से कैसे convert करना वो सब उनको मालूम है बस आपको करना है कि आपको language बताना कि किस language पर लिखा गया ताकि वो SEO में बहुत help करे और ब्रावजर को पता चले अब मैंने लिख दिया France अब जैसी इसको मैं refresh करूंगा देखे गाई translate this page क्योंकि हमें मालूम है कि मैंने यहां पर English देखने के लिए कि जो इस page का content है वो फ्रैंस में लिखा गया है लेकिन जैसी उन्होंने फ्रैंस को set कर दिया वे ब्रावजर ने और उसने चेक्किया फ्रैंस में देखा है यह से welcome to my channel ऐसा तो कुछ लिखा ही नहीं इस तरिके से तो कुछ लिखा ही नहीं तो उसने क्या ब ब्रावजर को यह बता सकते कि किस language में क्या काम कर रहे तो इतना important role play कर दा तो by default आप एटलिस्ट एक HTML टैग में लैंग इकल टो इन लिख दीजे यह search engine optimization के लिए बहुत helpful होता तो I hope गैस आपको समझ गया होगा कि यह lang attribute क्या अगर गैस आपको वीडियो पसंदा है पिलीज इसको लाइक कीजिए अपने दोस्तों के सबसेड कीजिए और मेरी चैनल थपा टेक्निकों को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा टेक है for all the awesome वीडियो और कुछ डाउट होता तो बेफिकर होगे अपने इसे कमेंट कीजिए मैं आपकी जरूरह करूंगा so till then guys thank you so much take care कर दो